जय हिंद जवानों, स्वागत है आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो हम सभी जानेंगे वीआरओ मेडिकल टेस्ट कैसे होता है, कौन-कौन से पॉइंट्स आप सभी को पहले ही चेक कर लेने होंगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो जानते हैं अपनी बॉडी के बारे में आप ही जानते हैं और कोई नहीं जानता। तो उन सभी पॉइंटों के बारे में बताएंगे, कौन से पॉइंट्स आप सभी को पहले ही चेक कर लेने हैं और कौन-कौन सी आप सभी के पॉइंट्स चेक होते हैं वहाँ पर। तो आप सभी चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन और डेटा आप तक बहुत ही जल्द आसानी से पहुंच सके। साथ ही साथ आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक भी कर दें, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें। स्टार्ट करते हैं हम सभी वीडियो को। तो जो आप सभी का मेडिकल टेस्ट होता है वो फिजिकल टेस्ट के नेक्स्ट डे आप सभी का मेडिकल टेस्ट होता है। मेडिकल टेस्ट में आप सभी को जब पहले आप सभी ऑफिस में मीन्स I T W जो ऑफिस है वहाँ पे रिपोर्ट करते हैं, ग्रेफ सेंटर में ही ये ऑफिस है। तो रिपोर्ट करने के बाद आप सभी का बेसिक डिटेल्स का एक फॉर्म फिलअप किया जाता है। तो आप सबको एक और ये काम कर लेना है, जब आप सभी जाएंगे वहाँ पे तो टेन टू फिफ्टीन आप सभी को फोटोग्राफ्स पासपोर्ट साइज अपने पास ज़रूर रखनी है। वहाँ पे बेसिक डिटेल्स फिल करने के बाद आप सभी को एक फ़ोटोग्राफ्स भी उसमें लगाना होते हैं। जो आप सभी फॉर्म बेसिक डिटेल्स का मिलता है वो लेकर के आप सभी I am जाते हैं। तो I am में आप सभी का सबसे पहले क्या होता है, आ, मतलब सारे कपड़े निकलवाए जाते हैं, निवस्त्र कर दिया जाता है। उसके बाद आप सभी का क्या है, जितने भी सारे पॉइंट्स हैं, मीन्स आप सभी का जैसे तिल होता है या कोई दाग है, वाइट पैच मार्क है, उन सभी को क्या किया जाता है, अंडरलाइन मार्कर से कर दिया जाता है और आपका चेस्ट नंबर डाल दिया जाता है one two three four five, ये आपके नंबर वाइज डाल दिया जाता है। ओके, उसके बाद आप सभी का क्या होता है, बेसिक डिटेल्स जो फिल होती हैं उसको वहाँ पे भी नोट किया जाता है और साथ में एक फॉर्म वहाँ भी फिल किया जाता है। उसके बाद आप सबको नेक्स्ट रूम में जाना होता है जहाँ आप सभी को आप सभी का मेडिकल टेस्ट प्रोसेस स्टार्ट होता है। तो सबसे पहले जो होता है वो आपका हाइट का होता है। आपकी रेन वाइज आपकी हाइट परफेक्ट होनी चाहिए। हाइट, वेट और चेस्ट ये क्या होनी चाहिए स्टैंडर्ड वाइज में आप सभी के लिए एक वीडियो अपलोड कर दूंगा इसके बाद में। तो जैसे आप सभी यूपी ईस्ट से हैं तो आप सभी की मिनिमम हाइट एक सत्तावन सेंटीमीटर होनी चाहिए। ओके, इससे कम है तो फिर आप सभी को रीमेडिकल इसके लिए नहीं मिलता, तुरंत ही आप सभी को परमानेंटली अनफिट कर दिया जाता है। यदि आप सभी को हाइट के हाइट को लेकर के कोई डाउट है तो आप दूसरी बार आप सभी मेजरमेंट करवा सकते हैं डॉक्टर से रिक्वेस्ट करके। तो हाइट मेजरमेंट के बाद आप सभी का वेट मेजरमेंट होता है। मेट मे, जो आपका वेट है वो आपके रेन वाइज, जैसे उत्तर प्रदेश ईस्ट से हैं तो आप सभी का वेट है वो आप सभी का 50 केजी मिनिमम होना चाहिए। नेक्स्ट प्रोसेस आप सभी का होता है वो आपका ईसीजी मीन्स आप सभी की धड़कन चेक की जाती है, एक यंत्र लगाते हैं उसके बाद चेक करते हैं। यदि कोई डाउट है तो वो आपसे एक बार कह देते हैं थोड़ा सा पुशअप्स लगा लो या डंड मार लो, फिर से चेक करते हैं।
उसके बाद आप सभी का बीपी चेक होता है। बीपी बीपी आप सभी के 140 से कम होना चाहिए, ओके। और यदि 140 से एबव जा रहा है आप सभी का तो आप सबको तीन से चार पाँच मौके भी दिए जाते हैं। मेरे से साथ में जो लड़के थे उनको तो पाँच पाँच मौके दिए गए थे। आप सबको भी यदि प्रॉब्लम होगी तो मौके दिए जाते हैं वहाँ पे अंदर में ही। यदि चार पाँच मौकों में फाइनल नहीं होता तो आप सभी को क्या है, रीमेडिकल दे दिया जाता है बीपी के लिए। तो मैंने आप सभी को बताया है, आप सभी पहले ही अपने नज़दीकी हॉस्पिटल्स या जो भी क्लिनिक्स हैं वहाँ पे आप अपना बीपी चेक करवा सकते हैं और सलाह लेकर के डॉक्टर से आप इसका निदान निवारण भी करा सकते हैं। नेक्स्ट आप सभी का जो पॉइंट चेक होता है वो आप सबका चेक होता है। फिर यहाँ से जब इतना सारा प्रोसेस हो जाता है फिर से आप सभी I am में एक ऐसा घेरा बनाया हुआ होता है, वहाँ पे जाते हैं आप सभी अपने अंडर गार्म्स भी निकाल देते हैं। तो वहाँ पे जो चेकअप होता है पूरी बॉडी का फिर से होता है। आपका जो वाइट पैच मार्क है उसके लिए भी आप सभी को रीमेडिकल मिल जाता है। और एक और कमेंट्स था आप सभी का बाई बर्थ यानी जो जन्म दाग का काला है कुछ, उसके लिए भी आपको रीमेडिकल मिलता है। तो इनमें ज़्यादातर ये होता है रीमेडिकल मिलता है। तो उसके बाद आप सभी परमानेंट जब आप सभी जाते हैं वहाँ पे ग्रेप सेंट जो आपका आ, वो होता है जहाँ रीमेडिकल के लिए भेजा जाता है खड़की पुणे में, ओके, तो मिलिट्री हॉस्पिटल में वहाँ जाते हैं। तो जो मेरे साथ कैंडिडेट था इस ब्लैक पैच और जो आपका वाइट पैच था उसके लिए उसको परमानेंटली अनफिट कर दिया गया था, ओके। तो अभी से आप सभी चाहेंगे यदि ऐसा कुछ है, यदि सही हो जाए तो करवा लीजिए, नहीं तो कोई इसमें दिक्कत नहीं है, कुछ भी छेड़खानी मत करवाइएगा। ये ज़्यादातर ऐसा होता है, सही होता नहीं है, जैसे है वो ऐसे ही रहने दीजिएगा। मैं भी शायद अब ऐसा हो रहा हो कि फिट ही कर दिया जाए। तो ये चेक करने के बाद आप सभी का जो चेकिंग होता है वो आप सबकी नसें देखी जाती हैं, मतलब पैर में भी और जैसे यहाँ पे या बैक में अगर कोई नस फूली है तो उसके लिए भी आप सभी का रीमेडिकल दिया जाता है। अगर आपके हाथ जैसे उंगलियाँ हैं ये भी टेढ़ी हैं तो इनमें भी आपको रीमेडिकल दे दिया जाता है। कोई भी कुरूपता है शरीर में, जैसे यहाँ भी यदि काला वाला बढ़ गया है या कुछ है तो इसके लिए भी आप सभी को रीमेडिकल दिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आप सभी का जो देखा जाता है वो एक जैसे भाई का कमेंट था ये कि जो आपका इनर पार्ट जैसे आप सभी का वेबकोसील, हाइड्रोसील या आप सभी का जो जहाँ से आप सभी मूत्र मूत्रालय है, मूत्र द्वार है, वहाँ पे भी जो आप सभी की ऊपर वाली खाल है उसको आगे पीछे करा के देखा जाता है, वो सही से प्रॉपर वर्क करती है या नहीं करती। यदि इसमें भी दिक्कत है तो आप सबको रीमेडिकल दिया जाता है। और जो आप सभी के मैंने आपको बताया हाइड्रोसील के लिए, यानी दोनों देखे जाते हैं, छोटे बड़े अगर ऐसा कुछ है या ज़्यादा आकार में है तो उनके लिए भी आपको रीमेडिकल दिया जाता है।
और नेक्स्ट है जो एक और पॉइंट है वो आप सभी का है पाइल्स का। तो पाइल्स के लिए भी आप सभी को री मेडिकल दिया जाता है। यदि पाइल्स में ये देखा जाता है यदि रेडनेस है या ऐसा कुछ दिखता है, विजिबल है, तो आप सबको री मेडिकल दिया जाता है। नेक्स्ट है आप सभी का, वो आप सभी का फ्लैट फुट का है। फ्लैट फुट भी देखा जाता है आपका, यदि फ्लैट फुट है तो उसके लिए भी आपको री मेडिकल दिया जाता है। नेक्स्ट है आप सभी का नोकनी, नोकनी के लिए भी आपको री मेडिकल दिया जाता है। तो इनमें अगर हम बात करें, ये सारे पॉइंट्स थे जिनमें आप सभी को री मेडिकल मिल जाता है। और इनमें कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल मीन्स प्रॉब्लम्स पैदा क्रिएट करते हैं। पहला आप सभी का है वो है आपका पाइल्स का। यदि आप सभी को पा, पाइल्स है, अब ये तो पता चल चलता नहीं होगा, बट अगर लैट्रिन में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो मे बी आप सभी को पाइल्स के लक्षण हो सकते हैं या हो सकता है पाइल्स भी हो। तो इसके लिए आप सभी को अपने नज़दीकी कमांड हॉस्पिटल या मिलिट्री हॉस्पिटल जो भी है, या कोई आपका स्पेशलिस्ट है जिसे आप जानते हैं या कोई सोर्स सिपारस से, तो वहाँ पे आप सभी जा कर के पहले ही चेक करा लें यदि आप सभी का मेडिकल टेस्ट होने वाला है, क्योंकि इसके लिए आप सभी को री मेडिकल मिलता है तो बहुत कम ही जैसे चांस होते हैं कि आप सभी फिट होकर के आ पाएँ, क्योंकि इसका रेशियो बहुत ही कम है पाइल्स का। ओके, अब जो नेक्स्ट है आप सभी का जो थोड़ा सा क्रिटिकल पॉइंट हो सकता है वो आप सभी का होता है हाइड्रोसील का या वेबोकोसील का। ओके, तो हाइड्रोसील वो भी आप सभी देख सकते हैं, आकार में छोटे बड़े हैं या ज़्यादा फूले हुए हैं तो वो भी आप सभी देख सकते हैं। अगर दिक्कत है तो इसके लिए भी स्पेशलिस्ट को ही दिखाइएगा या कोई कमांड हॉस्पिटल है उनको दिखा करके पहले ही सही करा लीजिए अपने मेडिकल टेस्ट से, क्योंकि यदि इनमें कोई प्रॉब्लम है आप बाद में ऑपरेट कराते हैं तो फिर अगर थोड़ा सा भी विजुअली यानी दिखता है फिर आपके लिए प्रॉब्लम हो जाती है। अगर पहले आप सभी दिखा करके डॉक्टर को ऑपरेट करा लेते हैं या सही करा लेते हैं, मीन्स उनसे ये भी बता देना हमें मिलिट्री हॉस्पिटल मतलब मिलिट्री के लिए जाना है, मिलिट्री में बीआरओ में मेरा मेडिकल है, ऐसा बताना, तो वो अपने हिसाब से कर देंगे। दूसरा है आप सभी का आ, वो आप सबका जैसे फ्लैट फुट का है, तो फ्लैट फुट आप सभी पहले से दिखा दीजिएगा, जो अगल बगल कमांड हॉस्पिटल सबके पास में तो होंगे नहीं, बट ऐसे जो हैं स्पेशलिस्ट उनको दिखाने के बाद आप सभी उनसे ये जानकारी कर सकते हैं कि ये सही हो सकता है या नहीं। या बहुत सारे ऐसे भी यंत्र आ गए हैं, जैसे आपके शूज़ आ गए हैं फ्लैट फुट के लिए, उनसे भी आप सभी अपने फ्लैट फुट को सही कर सकते हैं। ये सारे पॉइंट्स थे जो आप सभी को ज़्यादातर मिलते हैं। या ऐसा भी हो सकता है कि आपके जो कभी-कभी किसी का पैर है थोड़ा सा ऐसे होता है या ऐसे होता है, कुछ भी अगर थोड़ा सा बेंड है तो उसके लिए भी प्रॉब्लम है, उसके लिए भी रीमेडिकल मिल जाता है। और जो आपके नॉर्मल पॉइंट्स होते हैं उनमें आप सभी का आई का होता है, जैसे आईज़ आप सभी का रीमेडिकल दे दिया गया है, तो आप सभी नॉर्मली जब वहाँ जहाँ आपको री मेडिकल के लिए भेजा जाएगा पुणे में, मतलब खड़की जो हॉस्पिटल है वहाँ भेजा जाएगा आर्मी हॉस्पिटल में, तो वहाँ से आप सभी फिट होकर के आ जाएंगे। बहुत ही नॉर्मल होता है, कोई दिक्कत नहीं होती। ओके, और जो दूसरा नॉर्मल पॉइंट होता है वो वेरिकोसील का होता है। मीन्स जो आपके जो प्राइवेट पार्ट होता है उसके नीचे जो होते हैं दो, उनमें अगर थोड़ी सी मतलब हल्की सूजन होती है तो वो आप सभी दिखाने के बाद सही कराते हैं तो मतलब दवा से भी हो सकता है सही हो जाए, तो वो नॉर्मल पॉइंट थोड़ा सा होता है, उसमें नोटिफिकेशन में दिया हुआ है आपका। और और नॉर्मल पॉइंट है वो है आप सभी का आ, वो आपका जो नॉर्मल पॉइंट हो जाता है वो है आप सबका फ्लैट फुट का। फ्लैट फुट में भी ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं होती, नोकनी में भी कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती, यदि फाइव सेंटीमीटर तक है तो आप सभी का सही हो सकता है। ओके, तो ये सारे पॉइंट्स रहे हैं जो मेरे समय में ऐसे पॉइंट्स आए थे। उनमें था पाइल्स था, दूसरा आप सभी का वाइट पैच मार्क था, और तीसरा आप सबका बीपी का था, और जो आपका फोर्थ था वो था किसका था, हाँ हाँ बस इतने ही थे जिनमें ज़्यादा कैंडिडेट को दिए गए थे। बाकी आप सभी अपना देख करके यदि कोई डाउट है तो आप सभी अपने नज़दीकी कमांड हॉस्पिटल या कोई स्पेशलिस्ट है उसको चेक करा, दिखा करके चेक करा लीजिएगा। बाकी बुखार जुकाम ये सब चला करता है, इससे कोई दिक्कत नहीं है, इसका ये कोई वो नहीं है। बस इशू ये है आपकी बॉडी रिलेटेड कोई भी डिफेक्ट इफेक्ट ना हो, और आपके कान भी। और हाँ, एक और डेंटल रिलेटेड आपका कमेंट था। डेंटल में ज़्यादा कुछ चेक नहीं होता, आपके दांत सही होने चाहिए और साथ ही साथ मतलब कीड़े उड़े नहीं लगे होने चाहिए, बस और कुछ नहीं होता। ओके, तो ये डेंटल का भी था इशू। और कोई कमेंट्स हाँ, और कोई कुछ था नहीं, और बाकी जितना था वो मैंने आपको बता दिया है। अब भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, और हमारी वीडियो को ज़रूर देखें जो प्रीवियस में थ्री थी, वो मीन्स इसके पहले जो मेरे समय में मेडिकल हुआ था वो मैंने पूरा एकदम अप टू डेट बताया है कि कैसे मेडिकल हुआ था। बट जो इसके प्रीवियस में एमएमबी में मेडिकल हुआ था उसमें बढ़ा दिया गया था, वो बढ़ाया गया था आपकी नाक चेक करने लगे थे, यानी नाक में कोई प्रॉब्लम है तो नहीं। इसमें भी काफ़ी लड़कों को जो है दिए थे री मेडिकल, एंड बोल रहे थे नाक में हड्डी थोड़ा बढ़ी हुई है, ये चेक करने लगे थे। और, और क्या बढ़ाए थे, हाँ बस यही बढ़ा दिए थे, नाक बढ़ा दिए थे और आपके दांत चेक करना इसको भी ऐड कर दिए थे। कि मेरे समय में ना नाक चेक किए थे ना तो दांत चेक किए थे, तो ये दोनों चीज़ें ऐसी चेक नहीं हुई थी। बट ऐसा बढ़ा दिए हैं तब भी आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, आप एक बार चेक करा लीजिएगा, सही हो जाएगा। तो पहला आप पाइल चेक करा लीजिएगा, यदि आपको लैट्रिन में प्रॉब्लम हो रही है नहीं हो रही है फिर भी करा लीजिएगा। दूसरा आप हाइड्रोसील आप खुद ही देख सकते हैं क्या दिक्कत है क्या नहीं है।
और तीसरा आप सभी जो आप बॉडी रिलेटेड बताएँ, यदि कोई दाग है तो आप अपने नज़दीकी हॉस्पिटल्स में चेक करा सकते हैं, जैसे कमांड हो गया या कोई मिलिट्री हो तो वहाँ चेक करा सकते हैं। तो ये तीन पॉइंट्स हैं और बाकी आप सभी विजुअल खुद ही देख सकते हैं आप में क्या कमी है क्या नहीं कमी है। और कोई भी वहाँ पे ज़्यादा चेकिंग नहीं होती, एकदम नॉर्मल होता है। बस यही थोड़ा हार्ड हो जाता है पाइल्स का, दाग का और आपका जो चेक होता है वो हाइड्रोसील का, प्राइवेट पार्ट का, ओके। और जाएंगे तो मेडिकल टेस्ट से पहले आप सभी अपने अंडरगार्मेंट्स और यहाँ ये सब मतलब क्लीन करके जाएंगे, कुछ भी ज़्यादा नहीं रखिएगा, ओके। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर, साथ ही साथ चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।